दोस्तों, आपसे मैं एक बात पूछना चाहता हूँ कि आप डेली के डेली जॉब पे जाते हैं, क्या वो जॉब करना आपको अच्छा लगता है? आप सुबह सात बजे जगते हैं, कितना सोने का दिल करता है सुबह, लेकिन हम लोग जानबूझ करके उठना पड़ता है क्योंकि हमें ड्यूटी पे जाना है और दस मिनट भी हम लेट होते हैं ना तो वहां पे गाली बात सुनना होता है। तो दोस्तों, अगर आप इस तरीके से करते रहना तो आप हमेशा जॉब करते रह जाएंगे। लेकिन अगर आप अपने तरीके को चेंज करते हैं ना, आपको देखिए खुद भी लगना चाहिए कि मैं इसे चेंज कर सकता हूं, मेरे में इतना काबिलियत है कि मैं अपने आप को बदल सकता हूं। और अगर आपको लगता है कि आप उसे बदल सकते हैं, आप अपने आप को चेंज कर सकते हैं, तो आज मैं आपको investment के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, आप सिर्फ पांच सौ रुपया का SIP करके आप करोड़ों का प्रॉपर्टी बना सकते हैं, करोड़ों का संपत्ति बना सकते हैं। दोस्तों देखिए, जब भी investment का बात आता है ना, तो हम लोग जब दिहाड़ी मजदूरी करते हैं तो हमारे मन में एक डर सा बैठ जाता है। हम सोचते हैं कि ये investment हमारे लिए है ही नहीं, ये तो अमीरों का बात है, जिनके पास बहुत ज्यादा पैसा होगा वो लोग इन्वेस्ट करते हैं। हम तो सात हजार कमाते हैं, दस हजार कमाते हैं, हमारे तो खर्चे ही नहीं पूरे होते। हमारा सैलरी आता है और पांच दस दिन के अंदर ही सैलरी खत्म हो जाता है, बाकी के दस दिन पंद्रह दिन तो हम इधर उधर से उधार लेकर के काम चलाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस तरीके से सोचते हैं ना, हमेशा सोचते रह जाएंगे, आप अपने आप को कभी नहीं बदल सकते। आप एक चीज बताइए, आपका दिल नहीं करता जॉब करने के लिए, फिर भी आप जॉब पे जाते हैं क्योंकि आपके ऊपर मजबूरी है, आपके फैमिली का दबाव है, उनके खर्चे मेंटेन करने हैं, अगर आपकी शादी हो गया है, बच्चे हैं तो और भी दबाव है। आज मैं वीडियो बना रहा हूं, आज का तापमान के बारे में मैं आपको बताऊं, सैंतालीस से अड़तालीस डिग्री सेल्सियस अभी तापमान है, इतना ज्यादा तापमान, लेकिन इसके बावजूद कई ऐसे लोग हैं जो कि कड़ी धूप में, दिन भर धूप में मेहनत करते हैं। क्या उनको धूप नहीं लगता? दोस्तों, आपको भी धूप लगता है, लेकिन आप अपने आप को बदलना ही नहीं चाहते। अगर आप अपने आप को नहीं बदलेंगे ना, तो आप यकीन मानिए, आप तो धूप में कर ही रहे हैं, आपके बच्चे नाती पोते जो होंगे ना, वो भी धूप में करेंगे, क्योंकि आपने उनके लिए कोई ऐसा रास्ता ही नहीं बनाया है जिससे वो आगे चल के कुछ अचीव कर पाए, कोई पैसे जोड़ पाए। क्योंकि आपने उनको यही सिखा रहे हैं, वो भी यही कहेंगे कि हमारे पापा धूप में काम करते थे, हमें भी धूप में काम करना होगा। लेकिन दोस्तों, अगर आप इस चीज को चेंज करना चाहते हैं ना, तो मैं आपके साथ हूं, हम सभी मिल करके अपने आप को बदलेंगे। मैं भी पहले दिहाड़ी मजदूरी करता था और अपने आप को बदला, और अगर मैं बदल सकता हूं ना, तो आप भी बदल सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको investment के बारे में सभी चीजें डिटेल में सिखाऊंगा कि आप कैसे सिर्फ पांच सौ रुपए का SIP करके करोड़ों का प्रॉपर्टी जोड़ सकते हैं, और करोड़ों का क्या, आप इससे अधिक भी जोड़ सकते हैं अगर आप सही तरीके से इसे यूज करें। और पांच सौ रुपया किसके पास नहीं है? अगर आपके पास दस हजार का तनख्वाह है ना, तो उसमें से पांच सौ रुपया आप साइड कीजिए। आप सोचिए कि हमारा सैलरी सिर्फ साढ़े नौ ही हजार रुपया मिलता है। अगर मान लीजिए कि किसी महीने अगर आपका दो छुट्टी लग जाता है और दस हजार बारह हजार सैलरी है और दो छुट्टी लग गया, आपको ग्यारह हजार मिला, तो क्या एक हजार से कोई इफेक्ट पड़ता है? कुछ भी नहीं होता। और किसी महीने बारह की जगह तेरह भी मिल जाए तब भी वो पैसे खत्म हो जाते हैं। तो दोस्तों, उसी में से आपको इन्वेस्ट करना होगा। अगर आप सोचेंगे ना कि मेरे पास पैसा आएगा, मैं बहुत ज्यादा पैसा कमाऊंगा तब इन्वेस्ट करूंगा, तो आपके पास ज्यादा पैसा कभी नहीं आएगा। और किसी के पास ज्यादा पैसा नहीं होता है, जो पैसे हैं उसी में से इन्वेस्ट कीजिए।
और धीरे धीरे आप देखेंगे कि जैसे जैसे आपका रूटीन बन जाएगा तो जितना सैलरी मिल रहा है उसमें से 500 की जगह आप हजार भी कर लेंगे, क्योंकि आप कहेंगे अब तो पैसा बच रहा है, पहले नहीं बचता था। तो दोस्तों देखिए, सबका शुरुआत जीरो से होता है। हमने भी जीरो से शुरुआत किया और आप भी जीरो से शुरुआत किए हैं। आप देख सकते हैं कि मैं भी काफी ज्यादा इन्वेस्ट कर रखा हूं और अगर आप इन्वेस्ट नहीं करते हैं ना तो आपको जॉब करते करते जब तक मरेंगे नहीं तब तक आपको जॉब करना होगा। तो दोस्तों इस चीज को आप समझिए और मैं आपके साथ हूं, मैं आपको सिखाऊंगा सही तरीका किसमें इन्वेस्ट करना है, कितना इन्वेस्ट करना है, कैसे हमें पैसा मिलेगा, हमारा पैसा सेफ है या नहीं, सभी चीजें मैं आपको डिटेल में सिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले यहाँ पे प्रूफ के तौर पे देखिए, मैं यहाँ पे कोई भी आप एसआईपी कैलकुलेटर आप सर्च करते हैं गूगल पर, तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पे सिर्फ पांच सौ रुपया ऐड किया हूं और मेरा यहाँ पे जो मिलेगा पैसा ये मिलेगा एक करोड़ दो लाख पचपन हजार संतानवे रुपया। ये थोड़ा सा कम हो सकता है, लाख रुपया ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन इतना आपको मिलेगा और सिर्फ पांच सौ रुपया दे करके। आज आप पांच सौ रुपया दे रहे हैं, इसका पांच सौ का कोई महत्व नहीं है। हमारे घर में जब पार्टी वगैरह हम लोग मनाने जाते हैं ना, कितना पैसा हम लोग लुटा देते हैं पता भी नहीं चलता। और जब इन्वेस्ट करने का बारी आता है तो हम सोचते हैं कि हमारे पास और पैसा आएगा तब इन्वेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये कैसे मैं कैलकुलेट किया ये भी दिखाऊंगा। साथ के साथ चलिए मैं अपने पॉइंट पे आता हूं और मैं आपको दिखाता हूं कि किसमें आपको इन्वेस्ट करना है और कैसे एसआईपी वगैरह किया जाता है और हमारा पैसा कितना सेफ है। तो यहाँ पर देखिए मैं एंजल वन एप्लीकेशन को ओपन किया हूं। मैं एंजल वन एप्लीकेशन में इन्वेस्टमेंट करता हूं और सीधा मैं म्यूचुअल फंड वाले सेक्शन में आया हूं। जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड वाला सेक्शन आएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अब मैं आपको बताऊं कि किसमें पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, जैसे मैं आपको बताया कि हमारे पास ज्यादा पैसा नहीं है, हम सिर्फ पांच सौ रुपया से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि हमें कितना मिलता है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन आएगा S I P with five hundred, इस पर आपको क्लिक करना है बिना डरे। अगर देखिए आपके मन में कोई भी डर है ना, डर को निकाल दीजिए। अगर आप पांच सौ रुपया यहाँ पे लगाते हैं और सोचते हैं कि हमारा पैसा डूब गया, म्यूचुअल फंड में पहला बात कि पैसा कभी नहीं डूबता। अब कभी नहीं डूबने का कारण क्या है, अब सबसे पहले मैं आपको दिखाऊं। यहाँ पे देखिए पांच सौ वाले में मैं आपको वो भी चीजें क्लियर करता हूं। एस I P with five hundred में आप आते हैं तो यहां पर देखिए काफी ऐसे म्यूचुअल फंड है जिसमें पांच सौ रुपया से आप एसआईपी कर सकते हैं। अब यहां पे आप पहले वाले देखेंगे एसबीआई कॉन्ट्रा फंड, इसमें मैं खुद भी इन्वेस्ट कर रखा हूं, आप यहां पे देख सकते हैं। और यहां पे कितने लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, यहां पे देखिए एक लाख बानवे हजार आठ सौ सड़सठ लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं सिर्फ इसमें इसमें। और यहां पे तो लाखों म्यूचुअल फंड है। तो दोस्तों अगर आप अपने पांच सौ रुपए को लेकर के डरते हैं ना, तो इस डर को छोड़िए। जब तक आप डर को अंदर से नहीं निकालेंगे ना, ये चीजें आप कर ही नहीं सकते। और जैसे मैं आपको बताया कि आपको अपने आप को बदलना होगा। तो यहां पर देखिए, जैसे मान लीजिए कि ये वाला म्यूचुअल फंड है, पांच सौ रुपए से इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर जैसे मान लीजिए कि मेरे को इन्वेस्ट करना है तो यहाँ पे थ्री इयर्स का रिटर्न देख सकते हैं, तकरीबन इकतीस परसेंट का यहाँ पे साढ़े तीस परसेंट का रिटर्न यहाँ पे है। और ये इकलौता नहीं है, यहाँ पर देखिए काफी ऐसे म्यूचुअल फंड है जिसमें पांच सौ रुपया से आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं, सौ रुपया से, पांच सौ से और सबसे ऊपर वाले पांच सौ में। अब जैसे मान लीजिए कि इसमें मेरे को इन्वेस्ट करना है, ये जरूरी नहीं है कि आप इसमें करें, आप इसमें भी कर सकते हैं, इसमें भी कर सकते हैं, इसमें भी कर सकते हैं, आप किसी में भी करिए, आप हंड्रेड परसेंट सेफ है। आप अपने डर को छोड़िए।
तो जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे सबसे ऊपर वाला है, इसमें मेरे को इन्वेस्ट करना है, तो इस पर मैं क्लिक करता हूं। अब उस पर आप क्लिक करेंगे तो इसका सभी डिटेल देख सकते हैं। अब यहाँ पे ये कितना रिटर्न दे रहा है, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सभी डिटेल देख सकते हैं कि ये किस तरीके का रिटर्न दे रहा है। तो अगर आप यहाँ पे थ्री इयर्स का देखेंगे तो तकरीबन यहाँ पे साढ़े तीस परसेंट का रिटर्न है। अगर यहाँ पे फाइव इयर्स का आप देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेंटी एट परसेंट का रिटर्न लगातार पांच साल से देता आ रहा है। अगर इसके ऑल टाइम का आप देखते हैं कि ऑल टाइम में ये कितना रिटर्न दिया है तो तकरीबन यहाँ पे अट्ठारह परसेंट का रिटर्न। अगर मैं इस फंड के बारे में मैं आपको बताऊं कि ये फंड कितना बड़ा है तो यहां पर देखिए टोटल वैल्यू तो आप यहां पे देख सकते हैं उनतीस हजार चार सौ अंठानवे करोड़ का ये टोटल फंड है। आप सिर्फ पांच सौ रुपया देकर के डर रहे हैं और उनतीस हजार करोड़ की बात हो रहा है। ये टोटल फंड इतना है, तकरीबन दो लाख इसमें लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं ऑलरेडी। और अगर आप इन्वेस्ट नहीं किए ना तो आप बहुत ही बड़ी गलती कर रहे हैं। और आज स्टार्ट नहीं किए ना तो आप कल होकर के, परसों होकर के, पांच साल बाद, दस साल बाद आप करेंगे, लेकिन आप उस टाइम इन्वेस्ट करेंगे ना तो आप पछताएंगे कि ये चीजें तो दस साल पहले भी मेरे को पता था, हमने दस साल पहले से स्टार्ट किया होता तो आज इसका वैल्यू कुछ और ही होता, क्योंकि दस साल बाद तो मार्केट और भी ग्रो कर जाएगा। तो यहां पे देखिए, अगर मैं स्क्रॉल करके नीचे आऊं तो यहां पे सभी डिटेल आप देख लीजिएगा। यहां पे A U M asset under management उनतीस हजार पांच सौ पचासी करोड़ का ये टोटल फंड है। ग्यारह साल से कंटिन्यू चल रहा है। अब मान लीजिए कि ग्यारह साल पहले कोई एक लाख रुपए यहाँ पे डाले होंगे तो यहाँ पे लगातार 18 परसेंट का रिटर्न है। आप यहाँ पे जोड़ सकते हैं और देख सकते हैं कि कितना पैसा हुआ। एग्जिट लोड यहाँ पे वन परसेंट है। एग्जिट लोड का मतलब होता है कि जैसे मैं यहाँ पे पैसा लगाया और उसको एक साल के अंदर निकाल लेते हैं तो वन परसेंट का एग्जिट लोड लगता है, लेकिन एक साल के बाद निकालते हैं तो ये नहीं लगता है। जब आप निकालेंगे दस साल, पंद्रह साल, बीस साल बाद तो लास्ट के जो एक साल होगा उस पे लगेगा। तो यहाँ पे मिला जुला के कह सकते हैं कि वन परसेंट का एग्जिट लोड लगता है, लेकिन वन ईयर्स के लिए। अगर शुरू में निकाले तो भी, या फिर लास्ट में दस साल, बीस साल, पचास साल बाद निकालेंगे तो उस समय भी एक साल पे लगेगा, टोटल पे नहीं, जो लास्ट का ईयर्स होगा उस पे लगता है। इसके अलावा एक्सपेंस रेशियो आप देखिए, एक्सपेंस रेशियो ये होता है कि जैसे इसमें मैं पैसा डालता हूं तो इसमें एक फंड मैनेजर होता है जो कि पैसा हमारा इन्वेस्ट करता है। तो जब हम पैसा विड्रॉल करेंगे, निकालेंगे, तो इतना चार्ज वो लेता है। तो यहां पे एक्सपेंस रेशियो है 0.63 परसेंट। यहां पे देखिए इसके टैक्स के बारे में बताया गया है जो कि सभी पे लगता है। स्क्रॉल करके आप नीचे आइए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पैसा कहां कहां पे लग रहा है। अब यहां पर देखिए काफी लोग कहते हैं कि यहाँ पे वेरी हाई रिस्क क्यों लिखा हुआ है। काफी लोग कहते हैं कि यहाँ तो बहुत ज्यादा रिस्की है ये फंड। तो यहाँ पर देखिए ये ऐसे ही लिखा हुआ रहता है और ये सब पे आपको मिलेगा। जैसे मान लीजिए कि अगर कोई गुटखा खाता है तो उस पर लिखा है कि गुटखा खाने से कैंसर होता है। बीड़ी पीने पर उसके पैकेट पे लिखा है कि बीड़ी पीने से कैंसर होता है, लेकिन आप पीते हैं कि नहीं पीते? आप नहीं पीते तो काफी सारे लोग आपके फैमिली में भी पीते होंगे, काफी सारे लोग पीते हैं। तो यहां पर देखिए थोड़ा सा रिस्क दर्शाया गया है क्योंकि ये म्यूचुअल फंड है, ये मार्केट पे बेस करता है। जैसे मान लीजिए कि आज मैं पैसा डाला और दो साल, चार साल बाद कभी ऐसा सिचुएशन आया, कोरोना जैसा कोई महामारी आ गया, देश में जंग जैसे स्थिति बनता है तो मार्केट काफी डाउन हो जाता है। लेकिन कुछ देर वेट करेंगे तो फिर मार्केट अपने पोजीशन पे आ जाता है। तो इसीलिए ये वेरी हाई रिस्क यहाँ पे लिखा रहता है, ताकि आप खुद भी थोड़ा सा रिस्क लें और तभी पैसा इन्वेस्ट करें। इस फंड मैनेजर, यहाँ पे फंड मैनेजर कौन है आप यहाँ पे देख सकते हैं, और ये कब से लगे हैं ये भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप पैसा इन्वेस्ट करना चाहें तो यहाँ पर देखिए, जैसे मैं आपको बताया था कि आप यहाँ पे पांच सौ रुपये से एसआईपी कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि मेरे को इसमें इन्वेस्ट करना है तो सबसे पहले इसका डेटा देखिए, ऑल टाइम में seventeen percent, seven nine percent का ये रिटर्न दिया है। तो सबसे पहले एक बार मैं कैलकुलेट करके आपको दिखाता हूं। तो जैसे मैं एसआईपी कैलकुलेटर कोई भी ओपन करता हूं, जैसे मैं ग्रो का ओपन किया, कोई भी आप ओपन कर सकते हैं। उसके बाद यहां पे अमाउंट डालेंगे, कितना पैसा महीने का आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैं पांच सौ रुपया यहां पे इन्वेस्ट करना चाहता हूं, और ये कितना रिटर्न दिया है, तकरीबन सत्रह अठारह परसेंट का रिटर्न है। लेकिन यहां पे मैं अठारह परसेंट नहीं मानूंगा, तकरीबन चौदह परसेंट का रिटर्न लेता हूं। तो यहां पर देखिए, तब आपका वैल्यू बनेगा एक करोड़ नौ लाख रुपया। अठारह परसेंट का रिटर्न दे रहा है, मैं तो सिर्फ चौदह परसेंट का लगाया हूं, क्योंकि चार परसेंट मैं छोड़ दिया। ग्यारह साल से अठारह परसेंट का रिटर्न आम बात नहीं है, बहुत ही बड़ा रिटर्न है। और अगर आप यहाँ पे पैसा नहीं डाले ना, हमेशा पछताएंगे। आपके पास पैसा नहीं बचता है, सैलरी कम है तब भी आपको इन्वेस्ट करना है। इधर उधर के खर्चे आपको बंद करना होगा। घर में जितने भी पार्टी होते हैं ना, उसमें आपको थोड़ा सा कटौती करना होगा। बर्थडे वगैरह जो मनाते हैं ना, इसमें भी थोड़ा सा कटौती करना होगा। जब तक आपका पोजीशन नहीं बन जाता, आपके बैंक में आठ दस लाख रुपए नहीं हो जाते, तब तक आप इसको थोड़ा सा कंट्रोल करके चलेंगे। अब ऐसा नहीं है कि हम घर में बर्थडे मनाना छोड़ दें, लेकिन थोड़ा सा इसे जरूर हम कंट्रोल कर सकते हैं। काफी सारे लोग गर्लफ्रेंड के ऊपर पैसा लुटाते हैं थोड़े से इंजॉय के लिए, और थोड़ा सा इंजॉय के लिए आप अपना पैसा बर्बाद कर रहे हैं ना, यकीन मानिए आपके नाती पोते रोएंगे। तो आप गर्लफ्रेंड को छोड़िए, गर्लफ्रेंड को भी थोड़ा सा कम खर्च कीजिए, दीजिए उसको भी, लेकिन थोड़ा कम दीजिए, लेकिन उसी पैसे को यहां पे इन्वेस्ट कीजिए। और दस साल बाद जब आपका वैल्यू थोड़ा सा बढ़ जाएगा ना, गांव समाज में, शहर में आपका थोड़ा सा इज्जत रुतबा बढ़ेगा ना, तब आप कहेंगे कि investment का क्या ताकत होता है। नहीं तो दिहाड़ी मजदूरी करते करते आपका जान निकल जाएगा, और जब तक मरेंगे नहीं आपको मजदूरी करना पड़ेगा। तो दोस्तों आपको भी ये दिन ना देखना पड़े, आपको investment करना होगा। तो यहाँ पे सभी चीजें मैं आपको दिखा दिया। अब इन्वेस्ट कैसे करना है, तो मैं एंजल वन में चलता हूं। तो जैसे मान लीजिए कि मैं एंजल वन में आ गया, उसके बाद इन्वेस्ट करने के लिए जस्ट यहाँ इन्वेस्ट नाउ, उसके बाद यहाँ पर देखिए ऑप्शन आएगा एसआईपी करेंगे या फिर वन टाइम। हमारा तो महीने महीने सैलरी आता है तो हम एसआईपी करेंगे। उसके बाद पूछेगा कि कितने का एसआईपी करना चाहते हैं, पांच सौ रुपया एडेड है, मैं पांच सौ रुपया ही रहने दूंगा। उसके बाद डेट पूछेगा कितने डेट को चाहते हैं कि आपके बैंक से पैसा कटे। तो जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डेट चूज कर सकते हैं कि मेरा सैलरी सात को आता है, सात को या फिर आठ नौ को आ जाता है, तो हम यहाँ पे तेरह तारीख को चूज कर लेते हैं। तो तेरह तारीख इस तरीके से आप चूज करेंगे। उसके बाद जस्ट यहाँ कंफर्म पर क्लिक करेंगे तो जब भी तेरह तारीख आएगा ना, ये पैसा आपके बैंक से कट जाएगा। अब यहाँ पे कई बार हमारे मन में ये भी आता है कि अगर अगले महीना तेरह तारीख को पाँच सौ रुपया नहीं रहा तो क्या होगा? तो देखिए, ये कोई बैंक का ईएमआई नहीं है, कोई हमने मोबाइल परचेस नहीं किया है कि ये ईएमआई है, पैसा नहीं है बैंक में ना, कुछ भी नहीं होगा, एक भी रुपया चार्ज नहीं लगता। दो महीना छह महीना आप बंद कर दीजिए, ऐसे ही छोड़ दीजिए, बैंक में पैसा जब आएगा तब कटेगा। और ऐसा नहीं है कि बैंक में पैसा आएगा तो तीन महीने से हमने नहीं भरा है तो इकट्ठा ही तीन महीने का चला जाएगा। वो छह महीने जिस महीने नहीं भरे वो गैप चला गया, हमें नहीं देना है। छह महीने बाद पैसा आएगा तो सिर्फ पांच सौ रुपया ही कटेगा, पांच सौ रुपया ही ऐड होगा। तो ये कोई बैंक का ईएमआई नहीं है, हमने गर्लफ्रेंड को आईफोन नहीं दिलाया है कि हमारे मन में ये डर है कि तेरह तारीख को पैसा हमारे बैंक में होना चाहिए, अगर नहीं रहेगा हमारे ऊपर चार्ज लगाया जाएगा। लेकिन यहाँ पे कोई टेंशन नहीं, बैंक में पैसा ना रहे, आप बिंदास रहिए, घूमिए फिरिए, मौज कीजिए। तो यहाँ पे सब कुछ मैंने डेट वगैरह सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पे इसका रिटर्न बता रहा है, जस्ट यहाँ पे पर क्लिक करेंगे और पे पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए जो भी आप बैंक ऐड किए होंगे बैंक यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा, जस्ट यहाँ पे पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यूपीआई से गूगल पे, फोन पे, पेटीएम किसी से भी 500 का पेमेंट पहली बार करेंगे ना तो इसमें ऑटो सेटअप ऑटोमेटिक इनेबल हो जाता है। यूपीआई से ही एक लाख का लिमिट रहता है, तो एक लाख के बाद उसे फिर से एक्टिवेट कर देंगे तो यहाँ पे पांच सौ रुपया हर महीने कट के इसमें ऐड होता रहेगा। यूपीआई से कोई भी इंटरनेट बैंकिंग का जरूरत नहीं, आप डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं। लेकिन अब तो आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम किसी से भी, जैसे कोई भी क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करते हैं उसी तरीके से पे पर क्लिक करके पेमेंट कीजिए और इसमें ऑटो सेटअप इनेबल हो जाएगा। लेकिन जब इसमें इन्वेस्ट कर देंगे तब यहां से बैक आइएगा। अब बैक आएंगे तो कभी भी यहाँ म्यूचुअल फंड वाले सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे पोर्टफोलियो का ऑप्शन आएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप मेरा investment देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे कितना इन्वेस्ट किया हूँ और यहाँ पे टोटल चीजें आप देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आप इस वीडियो को देखें ना तो आपको आज से ही SIP स्टार्ट करना है, भले ही आपके पास पैसा नहीं है, SIP स्टार्ट कर दीजिए। जब भी पैसा होगा तभी ऐड होगा, पैसा नहीं है पैसा ऐड नहीं होगा, कोई टेंशन नहीं, टेंशन फ्री रहेंगे। और 10 साल बाद जब देखेंगे ना कि हमारे पास 10-12 लाख रुपया है, मौज करेंगे आप, बिल्कुल टेंशन फ्री घूमेंगे आप। तो यहाँ पे इस तरीके से मेरा investment देख सकते हैं। तो दोस्तों ये तरीका है, अगर आपके पास कम सैलरी है ना तो यही मौका है, आप अपने आप को बदलिए। अगर आप अपने आप को नहीं बदलेंगे ना तो कोई दूसरा आपको बदलने नहीं आएगा। अगर आपको कोई प्रॉफिट चाहिए ना तो मेहनत भी आप ही को करना होगा, पैसा चाहिए ना तो दिक्कत परेशानी भी आपको ही सहना होगा। और अगर आप इन्वेस्ट नहीं करते हैं ना तब भी ये प्रॉब्लम लगा रहेगा। आप सोचिए कि बच्चे बीमार होते हैं या फिर वाइफ का तबीयत खराब है तो आप इधर उधर से पैसा आप ही मांगने जाते हैं, लेकिन कुछ पैसे अच्छे समय में जोड़ेंगे ना तो बुरे समय में काम आएगा। तो दोस्तों इस वीडियो से आपको क्या सीखने को मिला, आप इन्वेस्ट करेंगे या नहीं करेंगे, आप मेरे को comment करके बताइएगा। और आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं मेरे को comment करके बताइएगा, क्योंकि मैं चाहता हूं कि गांव-गांव के लोगों को पता चले, क्योंकि गांव में ये चीजें है ही नहीं। तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और comment करके जरूर बताइएगा कि आप इन्वेस्ट करने जा रहे हैं या नहीं करेंगे।